नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। देखिए, हमारी जो ये हस्तरेखाएं हैं ना, ये हमारे जीवन का दर्पण है। शास्त्रकारों ने इस विषय पर बहुत गहन अध्ययन कर मनुष्य को संपूर्ण शुभाशुभ फलों का निष्कर्ष प्राप्त करने में सफलता अर्जित की है। दोस्तों, जो ये हथेली आपके सामने है, जो हथेली दिख रही है, बहुत सुंदर और एक प्रतिष्ठित हथेली मैं इसको कहूँगा। अगर इसका हम आकार देखते हैं तो बहुत चौकोर आकार की हथेली है और आकार के साथ साथ जो इसकी रंगत है, जो इसकी आभा है, वह भी बहुत सुंदर है। सबसे पहले ये इंगित कर रही है कि ये जो जातक होंगे, दो चीज़ें इसमें हैं। एक तो ये बहुत ज़्यादा मेहनती होंगे, संघर्षशील अपने काम के प्रति रहेगा इनका जीवन में। दूसरा, जो इस इनकी रंगत है, ये अपने जीवन में अपने जीवन को बहुत आनंदपूर्वक गुजारेंगे और अपने काम के प्रति आप देखोगे जुझारूपन इनके अंदर है। दूसरी, इस तरह की हथेली जो होती है दो प्रकार के लोगों की होती है। या तो किसी बिजनेसमैन की इस तरह की हथेली होती है या बहुत बड़े पद पे जो व्यक्ति रहता हो उसकी हथेली ये होती है। इसका जो आकार है और जो रंगत है उस हिसाब से बहुत संपन्न और बहुत अच्छे योद्धा किस्म की हथेली ये है। जीवन की हर परिस्थितियों को जो एक युद्ध की तरह जो है लड़ता है। हथेली में कुछ संघर्ष भी बता रहा है और वर्तमान समय में थोड़ी सी मानसिक परेशानी भी है, चिंता भी ज़्यादा कर रहे हैं, सोच भी ज़्यादा रहे हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा कठिनाइयों के बाद भी जिस रूप में होना चाहिए उस रूप में थोड़ा अभाव की स्थिति है। सबसे सुंदर आप देखोगे कनिष्ठा उंगली जो बहुत और बुद्ध का पर्वत बहुत सुंदर और उभार लिए हुए है, उभरा हुआ ये पर्वत है। और जो ये कनिष्ठा उंगली है वो पहले पोर से ऊपर है, जो ये अनामिका है हमारी, लंबवत खड़ी है, सीधी खड़ी है। ऐसा जातक अपने बल पर कुछ करने वाला होता है। इन लोगों के अंदर ऐसे करने की अभिलाषा है जिससे इनको सदैव लोग याद रखेंगे, क्योंकि ये स्वयं उद्यमी होंगे। बुद्ध पर्वत आप देख रहे होंगे पूर्ण विकसित अवस्था में है। ये आप देखोगे बहुत सुंदर उभा उभार लिए है, विकसित अवस्था में दिखाई पड़ रहा है।
ये निश्चित है कि आप भौतिक संपदा, भौतिक सुख से बहुत संपन्न होंगे। इस पर्वत की पुष्टका, पुष्टता जो है उसको देखा जाए तो सुख सुख सुविधाओं को ही दिखाने वाला ये होता है। शार्प माइंड होगा, मस्तिष्क बहुत तीव्र होगा, हर कार्य को ये योजनाबद्ध तरीके से करेंगे। देखिए, जो ये बुध होता है ना, ये बुध ग्रह हमारी बुद्धि का, हमारी वाणी का और हमारी एकाग्रता का स्वामी है। हमारी बुद्धि कैसी रहेगी, हमारी वाणी कैसी होगी और हमारी एकाग्रता कैसी रहेगी, इसके पीछे बुध ही होता है। इनका बुध बता रहा है कि जो बिजनेस का मामला इनका है, बुध इसमें बहुत अच्छा इनका रखेगा, भौतिक सुख सुविधाएं बहुत सुंदर देगा, इनका व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा रहेगा, योजनाबद्ध तरीके से काम करने वाले होंगे, शार्प माइंड के होंगे और वाणी की जो शक्ति रहेगी वो भी बहुत अच्छी वाणी की शक्ति रहेगी। और बिजनेस के मामले में, मनी मैनेजमेंट के मामले में, पैसों के रख रखाव के मामले में बहुत सुंदर है। और ऐसे लोगों के अंडर में और लोग भी काम करते हैं, ये मालिक बन के रहते हैं, भले ही संघर्ष रहे पर हमेशा मालिक बन के रहते हैं। दूसरी सबसे अच्छी चीज़ अगर देखें, अंगूठा देखो इनको, बहुत सुंदर है, इच्छा शक्ति की कोई कमी नहीं है। और इसमें जो सबसे सुंदर चिन्ह बन रहा है, ये आप खुद देख रहे होंगे, एक यव के आकार का चिन्ह बन रहा है। और इनकी अन्य उंगलियों में भी देखो आप, यव के आकार का चिन्ह है और चंद्रमा गद्दी नुमा है, सुंदर है। आप भावुक किस्म के भी होंगे, भावुकता आपके अंदर होगी। दूसरी बात, ये चिन्ह बता रहा है कि आप सौभाग्यशाली होंगे। हाँ, ऐसे जातकों को खुद की मेहनत के पैसों का खुद का घर मिलता है या पैतृक संपत्ति की प्राप्ति होती है, पर जरूर होती है। चंद्रमा भी गद्दी नुमा है, मैंने पहले भी बताया। जातक बहुत नाजुक हृदय के होंगे। दूसरी बात, तहजीब पसंद होंगे, अच्छे सलीके से जीवन जीना आपको बहुत अच्छा लगता है। कम पैसे में भी आप बहुत अच्छे से रह लेते हैं। हाँ, थोड़ा दिखावा भी आपके अंदर होगा, ये आपको पसंद होता है। देखिए, उसका कारण भी है। जो ये सूर्य रेखा है, आप देख रहे होंगे सूर्य पर्वत पे, ये रे, रेखा बहुत डेवलप है, इसलिए इसके गुण ज़्यादा बढ़ रहे हैं। अच्छे से पहनना, अच्छे से अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को मेंटेन रखना, ये सारी चीज़ें भी आपके साथ जुड़ी हुई हैं। मैंने पहले भी बताया, अन्य उंगलियों पे भी जो है आप देखोगे तो यव के चिन्ह विद्यमान है। तो ऐसे जातक बहुत विद्वान होते हैं।
आप जैसे लोग जीवन को अपने सहारे से ऊपर बढ़ाते हैं, बिना किसी की सहायता के जीवन में बहुत आगे बढ़ जाते हैं, बहुत उच्च शिखर तक बढ़ जाते हैं। आप जीवन के सार को समझते हैं, जीवन के मंथन को मथते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाकर ले आए हैं और आगे भी बहुत सुंदर तरीके से ले जाएंगे। बहुत खूबसूरत व्यक्तित्व आपका निखर कर आ रहा है। अगर हम सुंदर दृष्टि से देखते हैं इस हथेली को। और दूसरा देखिए, अगर हम अंगूठे के नीचे के पर्वत के अगर बात करते हैं तो ये शुक्र का पर्वत है। भौतिक सुख को इससे भी देखा जाता है, संपन्नता भी देखी जाती है। पुष्ट बहुत सुंदर है तो सुख जरूर देगा, पर अभी देखोगे कुछ लकीरें इस तरह से ये आ रही हैं। अपने काम के प्रति जुझारूपन तो बता रही है, पर कुछ लकीरें काट भी रहे हैं। तो वर्तमान समय में थोड़ा मानसिक परेशानी भी दे रहा है, चिंता भी दे रहा है और कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मेहनत और कठिनाइयों के बाद भी अभाव की स्थिति ये बनाई हुई है। इसका मैं आपको बहुत सुंदर उपाय दूंगा, मगर जो जीवन रेखा है बहुत सुंदर तरीके से इस तरह से जारी है तो परिवार के प्रति पूर्ण समर्पण होगा और परिवार का भी कहीं ना कहीं बहुत सुख आपको मिलने वाला है। रेखा के अंत में आप देखोगे इस तरह से एक चिन्ह बन रहा है। करीबन अट्ठावनवें से लेके साठवें वर्ष के बीच में अचल संपत्ति का बहुत अच्छा लाभ आपको मिलने जा रहा है। चाहे आप मकान खरीदेंगे, चाहे आपको पैतृक संपत्ति मिलेगी, मिलने वाला है। सिक्सटी फाइव प्लस के बाद थोड़ा सा जीवन में थोड़ा परिवर्तन आएगा, अध्यात्म की तरफ काफ़ी आगे आप निकल जाओगे। वर्तमान समय में देखोगे कुछ राहु की रेखाएं जो है इनको काट रही हैं लगातार, तो कहीं ना कहीं जो है जीवन में लगातार काट रही हैं हर जगह संघर्ष और थोड़ा सी मानसिक परेशानी ये आपको दे रहे, छोटी मोटी चिंताएं दे रही हैं, बहुत बड़ी नहीं देगी। और थोड़ा सा आपके व्यवसाय के प्रति हो, धन के प्रति हो, आपकी हथेली में पैसा तो आता है मगर रुकने का नाम नहीं लेता है, खर्चे ज़्यादा आ जाते हैं। इसका कारण ये राहु रेखाएं ही हैं। अगर हम निम्न मंगल को देखते हैं तो शारीरिक स्फूर्ति, शारीरिक ऊर्जा बहुत अच्छी बनाई हुई है और थोड़ा बहुत चिड़चिड़ा स्वभाव ये बना सकता है। अभी तो नहीं बनाया है मगर कभी ना कभी थोड़ा सा बना सकता है, पर इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप देखो ये हमारी तर्जनी उंगली है, बहुत सुंदर है, लंबवत खड़ी है, तो लीडरशिप के गुण बहुत अच्छे हैं और ये बिजनेस का भी क्षेत्र है तो बिजनेस भी आपका बहुत अच्छा रहेगा। बहुत पुष्ट अवस्था में है। कुछ इस तरह से जो है यूं जाके जो है आपके ये चिन्ह भी बन रहे, तो कहीं ना कहीं जो है धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी मात्रा में आपके अंदर होंगी। पर्वत बहुत पुष्ट अवस्था में सुंदर दिखाई पड़ रहा है, उभरा हुआ है, श्रेष्ठ वो प्रतिष्ठित व्यक्तित्व के मालिक हैं, स्वयं उन्नति करेंगे और जो आपके संसर्ग में आएगा उसे भी उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी होंगे, विद्वान, न्याय करने वाले और सबसे बड़ी बात है अपनी बातों का निर्वहन करने वाले, परोपकारी होंगे। देखा जाए, पहले भी कहा मैंने, तो धार्मिक भावनाएं आप में देखने को बड़ी मात्रा में मिल जाएगी। अगर हम बात करें मध्यमा की, बहुत सुंदर स्थिति में खड़ी है। ऐसा व्यक्ति बहुत बुद्धिमान और बहुत सोच समझकर विवेकपूर्ण काम करता है। और शनि का पर्वत न ज़्यादा उभरा है न बैठा हुआ है, भाग्य स्थान भी है, तो आप जान रहे होंगे ऐसा व्यक्ति थोड़ा खोजी किस्म का होता है, रिसर्च किस्म का होता है। और जो ये रहस्यमय विद्या होती हैं, ये जो चिन्ह मैं प्रिंट कर रहा हूँ, उसको दिखा रहा हूँ, उसके गुण दिखा रहा हूँ, जीवन काल में थोड़ा सा उदासी तो रहती है, पर ऐसे व्यक्ति उच्च कोटि का खोज ही करता और जो रहस्यमय विद्या होती है उनके अंदर भी आकर्षण होता है। हाँ, जीवन में उन्नति को ये चीज़ें बता रही है। शनि बहुत सुंदर है आपके जीवन में, कोई जो है परेशानी नहीं दे रहा है। बात करें आपकी अनामिका उंगली की, बहुत सुंदर है, हिम्मती स्वभाव दे रहा है, यश और कीर्ति नाम कमाने की चाह होगी, गंभीर स्वभाव भी थोड़ा बता रहा है, गंभीरता से हर काम को लेते हैं। सबसे बड़ी चीज़ है एक पावरफुल लाइन की अगर हम बात करें, देखिए सूर्य पर्वत पे इस तरह से एक रेखा है और पुष्ट अवस्था में तो नहीं कहीं, मगर कहीं ना कहीं एक रेखा यूं और एक रेखा इस तरह से जा रही है, एक त्रिशूल नजर आ रहा है। जब ये पुष्ट अवस्था में हो जाएगा, ये त्रिशूल बहुत साफ सुथरा हो जाएगा और सूर्य का जो ये गड्ढा है ना, ये भी थोड़ा पुष्ट हो जाएगा। करीबन इसको पुष्ट होने में दो साल के करीबन जरूर लगेगा, सिक्सटी प्लस के, फिफ्टी प्लस के बाद इक्यावनवें बावनवें साल में अगर ये पुष्ट हो जाता है तो बहुत ज़्यादा लग्जरियस जीवन देगा, विलासितापूर्ण जीवन ये देगा। आपको समाज में मान सम्मान बहुत ज़्यादा प्राप्त होगा और आप जैसे लोगों का आय का स्रोत कभी समाप्त नहीं होता है। जैसे यदि एक स्रोत किसी कारणवश बंद हो जाता है तो भगवान दूसरा रास्ता, दूसरा द्वार आपके लिए खोल लेते हैं। और हमने बुद्ध की बात तो कर ली है, आपका व्यक्तित्व की बात भी कर ली है। अब उच्च मंगल को देखा जाए तो बहुत सुंदर स्थिति में आपका उच्च मंगल दिखाई दे रहा है, विकसित दिखाई दे रहा है। आप साहसी होंगे, दृढ़ता व संतुलन अच्छा होगा, आपके जीवन में कायरता नहीं रहने वाली, शरीर से भी हृष्ट पुष्ट जरूर होंगे। और अगर चंद्रमा की हम बात करें तो बहुत सुंदर स्थिति में आपका चंद्रमा है। आप भी स्वयं होंगे, सुंदर सोच के भी मालिक होंगे। देखिए इसमें काफ़ी रेखाएं हैं, ये थोड़ा ज़्यादा ट्रेवल कराती है। एक रेखा इस तरह से भी जा रही है, मगर इसको कुछ रेखाएं काट रहे। फूड बिजनेस वगैरह में ये अच्छा रखते हैं, मगर जल क्षेत्र से आपको थोड़ा दूर रहने जरूरी होगा। ये विदेश के भी योग बनाती है और छोटी-छोटी रेखाएं काट रही हैं तो इसमें जो है अड़चने पैदा होती हैं, आदमी भागम भाग ज़्यादा करता है। अगर हम बात करें मणिबंध की, अगर आप देखो तीन रेखाएं जो है ये मणिबंध में है, बहुत साफ सुथरी है। तो देखिए कलाई में बने मणिबंध की रेखाओं का संबंध हमारे पूर्व जन्म के कर्मों से भी है। तीन साफ सुथरी रेखाएं आपको दिख रही हैं, जातक को अच्छी विद्या और धन दिलाती हैं। इनसे यह भी ज्ञात हो रहा है कि इनके कर्म ने पिछले जन्म में बहुत उच्च रहे होंगे। और एक पावरफुल रेखा हमें और नजर आ रही है। आप देखो, बड़े ध्यान से दिखाने की मैं कोशिश करता हूँ। एक ये मणिबंध की रेखा है, ये इससे करो ना, ये मणिबंध की रेखा है और इससे एक रेखा ये नजर आ रही है और ये जीवन रेखा पे जा रही है, मिल रही है ना, स्पर्श कर रही है। ऐसी अवस्था में आपने अपने जीवन भर में जो गलतियां की होंगी ना, उन गलतियों को सुधारने में पूरा जोर आप लगा देंगे। यही समय है। उन गलतियों को सुधारने के लिए आपके पास विलक्षण शक्ति का आगमन भी होगा और साथ ही साथ आप में परिश्रम करने की प्रवृत्ति मौजूद है। आप निश्चित ही जीवन में सफल जरूर होंगे। आप किसी भी हालत में अपने को इम्प्रूव किस तरह से किया जाए उस और ज़्यादा आपका फोकस रहने वाला है और आने वाले साल में रहेगा भी। कितना भी नेगेटिव आपके जीवन में हो जाए, आप उस नेगेटिविटी को हटाकर पॉजिटिव कर बिल्कुल आगे चले जाएंगे। ये रेखा ये बता रही है, धीरे धीरे पुष्ट हो रही है। हमने बात की जीवन रेखा की। जीवन रेखा बहुत सुंदर अवस्था में है। यहाँ पे तो मैंने पहले भी कहा अट्ठावन और साठ के बीच में अचल संपत्ति का बहुत सुंदर लाभ मिलेगा। थोड़ा सा अड़चने, मानसिक परेशानी और थोड़ा सा संघर्ष ये राहु रेखाएं ले रही हैं, इसके लिए उपाय दूंगा, बाकी जीवन बहुत सुंदर रहेगा। मस्तिष्क रेखा इस तरह से आ रही है, मंगल का प्राबल्य ज़्यादा है, माइंड तो बहुत शार्प रहेगा, थोड़ा चिंतातुर भी ये आपके माइंड को रखेगा। हृदय रेखा देखें, शनि से जो है स्टार्ट हो रही है, थोड़ा शनि के ज़्यादा गुण आ रहे हैं। थोड़ा जीवन काल में जब शनि के गुण आ रहे हैं तो सब कुछ होते हुए भी कई बार व्यक्ति जो है दुखी सा हो जाता है। यहाँ से देखें तो अगर ये राहु रेखा बहुत सुंदर स्थिति में यूं पहुंच जाती है, अभी ये पूरी नहीं पहुंच पा रही है, केवल यहीं तक पहुंच पा रही है। अगर यहाँ तक पहुंच पा रही है तो अपने क्षेत्र में बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि दिलाएगी। जो भी व्यापार आप कर रहे होंगे उसमें बहुत ज़्यादा प्रसिद्धि, एक ब्रांड बना के आपको रखेगी। दूसरी बात, जल जब धन और संपदा की बात करते हैं तो इसमें भाग्य रेखा बहुत ज़्यादा मायने रखती है, बहुत सुंदर अवस्था में है और शनि पर्वत पे पहुंच रही है। जीवन में दो तीन चीज़ें ये अवश्य आपके जीवन में देगी। एक तो अपना घर जरूर देगी, दूसरा वाहन का सुख जरूर देगी, तीसरा कैसा भी रहे, चाहे धन अभी आ रहा है जा रहा है तो भी धन की स्थिति बहुत अच्छी रखेगी। अभी कुछ राहु रेखाएं काट रही हैं इसको, तो धन तो आता है, देना इसका काम है, मगर हथेली में रुक नहीं पा रहा है, उसका भी मैं बहुत सुंदर उपाय दूंगा। एक बिजनेस लाइन है, बहुत ज़्यादा एक दो सालों में पूर्ण हो जाएगी और बुध तक अगर पहुंच गई, उत्तम स्वास्थ्य तो रखेगी ही, बिजनेस में जो है बहुत ज़्यादा उछाल मारने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा है। और एक चीज़ और, अगर मैंने ये कहा ये त्रिशूल पूर्ण हो जाता है और ये सूर्य का भाग भी उभर जाता है, तो इस तरह से ये देखिए आप, राहु जो है बहुत पुष्ट अवस्था में आ रहा है, तो कहीं ना कहीं आपको राजनीति के क्षेत्र में या व्यापार के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा उछाली देने की सोच रहा है। बहुत ज़्यादा आपने कामना भी नहीं की होगी, मगर वो तब जब सूर्य पुष्ट हो और ये त्रिशूल पूरी आकृति में बने जिस तरह से बन रहा है, क्योंकि ये सरकारी क्षेत्रों में भी जो है बहुत उन्नति कराता है, जरूर लाभ दिलाता है सरकार द्वारा। अगर यहाँ पे देखें तो एक रेखा इस तरह से आ रही है और यूँ एक इस तरह से जो है आकार भी बन रहा है, तो कहीं ना कहीं बड़ी यात्रा का लाभ आपको जीवन में मिलेगा। बहुत सारी रेखाएं हैं, बहुत सारे इधर राहु पर्वत पे बहुत ज़्यादा रेखाओं का होना थोड़ा चिंता बढ़ाती है और चिंता के साथ साथ जो है थोड़ा मानसिक परेशानी भी बहुत ज़्यादा देती है और संघर्ष भी देती है। इसका भी मैं एक उपाय दूंगा।
बहुत सुंदर हथेली, एक कहूँ तो योद्धा किस्म की हथेली है। रंगत देखी जाए तो सौभाग्यशाली रंगत है। जो चिन्ह मैंने बताए वो आगे बहुत प्रगति की है। थोड़ा जीवन में थोड़ा मिला जुला है, पैसा भी है, खर्चा भी है, संघर्ष भी है और आने वाले टाइम में बहुत उन्नति भी है। ग्रह नक्षत्र बहुत सुंदर है। लगभग लगभग हमने हर उंगली का, हर रेखाओं का, इसकी आकृति का और इसकी रंगत का, सभी चीज़ों का विश्लेषण किया है। उसमें बनने वाली छोटी छोटी रेखाओं का, मणिबंध का, उंगलियों के पोरों का, उसके अलावा भी कुछ रह जाता आप व्हाट्सअप करें, मैं उसका जवाब लिख के दूंगा। साथ में मैं आपको इसका उपाय भी भेज रहा हूँ। विधि के अनुसार करें, निश्चित रहे और निश्चित ही जीवन में जो है सफलता की आपको प्राप्ति होगी।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।